आज तो रिश्तों की चकनाचूर हो ही गई है। सचिन ने वो अपनी फ़िज़िकल चैट दिखा दी है जो वो नेहा के साथ क्या करते थे। हालाँकि कहीं ना कहीं सचिन ने यहाँ पर नेहा को ही बदनाम करने की कोशिश की गई है। बट जो ये चैट है ना, वो सच में शर्मसार करने वाली है और जो भी ये चीज़ें सोशल मीडिया पर आई हैं, वो चीज़ें नहीं आनी थी। बट सचिन पता नहीं आखिर ऐसा क्यों कर रहा है। कल नेहा ने अपनी वीडियो में आकर सभी से माफ़ी मांग ली और कह दिया है कि गलती मेरे से हो गई है। चलो बस अब इस चीज़ को यहीं पर ख़त्म करते। बट सचिन अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है और अभी भी फ़ोन मतलब वीडियो पे वीडियो, लाइव पे लाइव लेकर आ रहा है। नेहा ने यही कहा था, चलो अब मैं दूर हो गई आपकी लाइफ से, आप और अब मनीषा खुश रहो। और मनीषा से भी यही कहना चाहूँगी, अब मेरा नाम मत लो, आप अपने पति के साथ रहो। हालाँकि अभी अभी भी सचिन मनीषा को टाइम नहीं दे रहा है। इस समय पर सचिन को मनीषा के पास होना चाहिए, बट सचिन अभी भी पता नहीं किस चीज़ में जा रहा है और वो नेहा के ऊपर ही वीडियो बना रहा है। शायद वो अभी भी इसी चीज़ में पागल है और वो उस प्यार से नहीं निकल पाया है। नेहा को बदनाम करने के लिए सचिन ने उसके ऊपर एलिगेशन लगाए थे, बट जो भी चैट थी वहाँ पर कहीं ना कहीं सचिन भी बहुत ज़्यादा गलत काम कर रहा था। कुछ चैट्स में नेहा मतलब उनको बहुत ज़्यादा गलत गालियाँ दे रही थी। वहीं पर सचिन जिस तरह से कह रहा था कि मैं आपके बिना रह ही नहीं पाऊँगा, मैं ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, जिस तरह से एक कपल बातें करते हैं वही सारी चैट इस चैट में थी। ये फिजिकल रिलेशन के बारे में सब कुछ चैट कुछ ऐसे थे कि जो शर्मसार कर दे। इन चैट्स को देखने के बाद मनीषा के ऊपर क्या गुजर रही होगी वो आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। बट जब इस चैट के बारे में सुमित मल्हान को पता चलेगा तो क्या उनके ऊपर बीती होगी, ये भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। बट मैं तो ये सचिन से कहना चाहूँगी, जो भी ये आप काम कर रहे हैं बहुत ज़्यादा भद्दा कर रहे हैं, लोगों को मूर्ख मतलब इस तरह से जो कन्विंस करना कि आप यहाँ से सही साबित हो जाएँगे, बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि हाँ, दोनों की गलती है तो उसने भी एक्सेप्ट कर लिया और आपने भी अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लिया, तो अब इस गंदगी को बंद करो। जितना आप फैलाएँगे उतनी ज़्यादा फैलेगी। तो नेहा की तरफ से जब कोई भी गलत वीडियो नहीं आ रहा है तो आप क्यों गलत वीडियो बना रहे हो, सभी चीज़ों को मतलब सोशल मीडिया पर दिखा रहे हो, इसका कोई तुक नहीं बनता है। क्योंकि एक न्याय मतलब कोर्ट वगैरह में भी होता है और पुलिस वगैरह भी इस चीज़ का हिस्सा ले सकते हैं, उनका भी सहारा लेकर आप मतलब इन सब चीज़ों को सोल्व कर सकते हैं। इस तरह की सोशल मीडिया पर गंदगी फैलाकर जो आप कर रहे हो ना, अपनी तो इज्जत बिखेर रहे हो, वहीं पर कहीं ना कहीं लड़की वालों की भी इज्जत जा रही है। नेहा ने यही कहा था कि मेरी तो इज्जत चकनाचूर हो गई है, जो मैंने नाम बनाया था, साथ साथ मेरे माँ बाप और मेरे भाई की इज्जत को भी मिट्टी में मिला दिया है। तो भाई जहाँ पर सचिन ये सोच रहा है कि नेहा की ही इज्जत खराब हुई है, वहाँ पर तुम्हारी भी हुई है और तुम्हारी बीबी की क्या हालत होगी ये खुद सोचेगा। बट सचिन अभी भी छाती ठोकर यही कह रहा है, मैं तो यही कहना चाहूँगा, जाओ मेरी ज़िंदगी से, कोई बात नहीं, मेरे पास तो मनीषा है। भाई जब काम निकल गया, अब वो तुम्हारी नहीं हो पाई तो अब मनीषा के पास लौट कर आ गए। क्योंकि होता है ना, इंसान का जब काम नहीं बनता है तो लगता है वो तो बीबी है, वो तो मेरे पास रहेगी, वो तो कहीं जाने वाली नहीं है। ये सब बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है। अगर मनीषा भी आपको एक्सेप्ट नहीं करेगी तो आप कहीं के भी नहीं रहने वाले। जहाँ पर आपने नेहा को बदनाम करके शायद अब नेहा की मतलब मैरिज हो पाएगी या नहीं हो पाएगी ये तो हमें कंफर्म नहीं है, क्योंकि कोई भी लड़का इस तरह से किसी लड़की की बदनामी जब सोशल मीडिया पर देख लेता है तो कोई भी घर वाले इस तरह से उस लड़की को एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
तो जो भी चीज़ें हुई थी बहुत ज़्यादा गलत हुई थी, लेकिन गलतियाँ हो जाती हैं, बट इन गलतियों को समेटना भी एक समझदारी होती है और इन गलतियों के बदौलत अब दूसरों को बदनाम कर कर व्यूज पैसे कमाना ये कहाँ की समझदारी मुझे समझ में नहीं आ रहा। अलका ने एक कदम आगे बढ़ाया था, लेकिन उसे सचिन ने ये कहकर गलत ठहरा दिया कि आप नेहा का साथ दे रही हैं और आपको मैं मतलब लीगल एक्शन लूँगा, ये लूँगा, वो लूँगा। इस वजह से अलका काफ़ी दिन तक लाइव भी आई थी, काफ़ी ज़्यादा उसने अपना पूरा दम लगा दिया था इस मैटर को सोल्व करने के लिए, पर कहीं ना कहीं अलका दब गई। सचिन का पूरा फैमिली अलका के अगेंस्ट हो गया था। अलका ने विद प्रूफ रिकॉर्डिंग के साथ सब कुछ दिखा दिया था, बट सचिन अभी भी चुप नहीं है और सचिन रोज़ दिन प्रतिदिन नए नए वीडियो लेकर आता है जिसमें हर किसी को गलत साबित करने की कोशिश करता है। वो सोचता है इन सब चीज़ों को चिल्ला चिल्ला कर मैं दिखाऊंगा तो कहीं ना कहीं मैं सही साबित हो जाऊंगी, बट ऐसा नहीं है। चिल्लाकर अपनी गलतियों को नहीं छिपाया जा सकता। आप गलत हैं तो गलत हैं, क्योंकि आपने गलत काम किया है। जो भी आपने कॉल रिकॉर्ड वगैरह दिखाई है, जो भी आपने व्हाट्सएप चैट वगैरह दिखाई है, उसमें आप भी कहीं कम नहीं थे। कितना बड़ा धोखा दे रहे थे आप मनीषा को। नेहा की जहाँ पर गलती थी तो वहीं पर आपकी भी बहुत बड़ी गलती थी। एक भाई बहन के रिश्ते को शर्मसार कर दिया है। जिस तरीके से आप बातें करते थे ना, कोई पति पत्नी भी नहीं करता है जिस तरीके की बातें आपकी थी। और आपने इतना बड़ा कदम तक उठा लिया था कि मैं आपके बिना नहीं रह पाऊँगा, तुम मेरे बिना नहीं रह पाओगे बाबू, और हम शादी करने तक भी जा रहे थे, एक दूसरे तक मरने तक के वादे कर लिए थे, अगर शादी नहीं होगी तो एक साथ ही हम मतलब जान दे देंगे, लेकिन हम दोबारा से कहीं भी नहीं जाएंगे। तो भाई बहुत ज़्यादा शर्मसार करने वाली बात है। और नेहा की सबसे बड़ी गलती ये थी कि बहुत सारे क्रिएटर्स ने उनको मतलब दे दिया था हिंट्स कि आपकी बदनामी होने वाली है, फ्यूचर में आपका बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, बट नेहा उस समय पर नहीं समझी थी। बट जब गलती हो जाती है ना, उस समय पर जब नेहा को समझ में आ रहा है, नेहा बड़े बड़े क्रिएटर्स जो भी थे उनको समझाने की कोशिश कर रहे थे, सरिता जेठू, आकांक्षा वगैरह, तो उनसे सभी से कल माफ़ी मांगी है उन्होंने कि हाँ मैं गलत थी, मैंने उस समय पर आपकी बात नहीं मानी और मुझे नहीं पता था मेरी इतनी बदनामी होगी। आज मुझे पता चला है कि एक लड़की और उसके परिवार की बदनामी क्या होती है। तो दोस्तों सच में बदनामी ये होती है, भाई सर उठाकर चल नहीं सकता, बाप घर से निकल नहीं सकता, जब बेटी को इस तरह से बदनाम, एक बेटी अपने माँ बाप को इस तरह से कलंक लगा दे दो। और नेहा जो एक बहुत ज़्यादा मतलब एक मैच्योर लड़की, समझदार लड़की के रूप में जानी जाती थी, जो भी उसके व्लॉग्स वगैरह देखते थे, क्योंकि वो व्लॉग्स में हमेशा एक ही बात कहती थी, मुझे अपनी इज्जत से बड़ी चीज़ कोई भी नहीं लगती, सब चीज़ें एक तरफ, मेरी इज्जत एक तरफ। तो ऐसा लगता था कि कहीं ना कहीं नेहा बहुत ही ज़्यादा समझदार है, वो बहुत ज़्यादा मैच्योर है, बट जो ये चीज़ें हुई हैं ना, वो इतना ज़्यादा शर्मसार करने वाली हैं जो पूरे ही सोशल मीडिया को हिला दिया है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you for watching our video.